हेलो प्यारे दोस्तों, Eg Tricks में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग एक नया सीरीज लेके आए हैं जिसका नाम रहेगा gk booster। दोस्तों, इस वीडियो में 25 वन लाइनर करेंगे जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। ये सारे क्वेश्चंस lucent से लिए गए हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से लिए गए हैं, जिसमें वेरियस exam है, railway का, ssc का, ये सारे exam का ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जो बार-बार फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है। दोस्तों, इस सीरीज में क्या होगा, अल्टरनेट करके वन लाइनर 25 हमेशा आता रहेगा और इसमें हम लोग निमोनिक मेथड से सारे चीज़ को याद करने की कोशिश करेंगे जहाँ जहाँ पॉसिबल होगा, जहाँ जहाँ पे ट्रिक लगाना होगा वहाँ ट्रिक से भी करने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों, ये छोटा सा वीडियो रहेगा, आप इसको लास्ट में फीडबैक देने की भी कोशिश करेंगे कि आपको ये वीडियो का क्वेश्चन जो था वो कैसा लगा और ये आपका रिवीजन के लिए बेस्ट है या नहीं, आपके अकॉर्डिंग ही ये वीडियो कंटिन्यू रहेगी। तो दोस्तों, इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला, मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? विनोबा भावे। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं एक्स्ट्रा चीज़ बताने की कोशिश करूँगा और वो भी mnemonic मेथड से, तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहेंगे। तो सारे चीज़ को मैं कवर कराऊँगा कि क्या-क्या रिवीजन कराता रहूँगा। ऑलरेडी जो जो हम लोग पहले से पढ़ चुके हैं mnemonic मेथड से, सारे चीज़ यहाँ पे रिवीजन होगा, तो इसलिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, सबसे पहले किनको मिला था? विनोबा भावे को मिला था। और यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है कि मैग्सेसे पुरस्कार स्टार्ट कब हुआ था? तो दोस्तों, मैंने इसको याद कराने का तरीका क्या बताया था कि जो मैग्सेसे पुरस्कार होता है वो लक्की लोगों को मिलता है। एल you सी के वाई किनको मिलता है दोस्तों? लक्की लोग को मिलता है। तो बस लकी में देखिए एल का कोड 5 होता है दोस्तों, के का और के और सी दोनों एक साथ है तो एक का लिखेंगे 7, क्या लिखेंगे दोस्तों? 7। आगे 19 लगा दीजिए तो क्या हो गया? उन्नीस सौ सत्तावन। क्या हो गया दोस्तों? उन्नीस सौ सत्तावन में मैग्सेसे अवार्ड स्टार्ट किया गया था और एक साल के बाद ही, एक साल के बाद ही उन्नीस सौ अंठानवे में इनको विनोबा भावे को फर्स्ट टाइम मिला था, जो पहले भारतीय थे। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ आपका क्लियर हो गया होगा। अगला दोस्तों, भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? तो आंसर दोस्तों इसका क्या होगा? 25 होगा। कैसे याद रखना है mnemonic मेथड से? आप बिल्कुल इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। आपको न्यायालय दिख रहा है तो आप इंग्लिश में न्यायालय लिखिए। तो जैसे इंग्लिश में आप न्यायालय लिखेंगे तो देखिए ध्यान से, न्यायालय, न्यायालय में ही आपका ये सारा दिख रहा है। देखिए ध्यान से, एन का कोड 2 होगा, ए का नहीं होगा, वाई का नहीं होगा, ए का नहीं होगा, एल का 5 होगा, ए वाई ए का नहीं होगा। तो बस आप न्यायालय भी याद रखेंगे तो न्यायालय को डिकोड करेंगे तो 25 आ जाएगा, न्यायालय को डिकोड करेंगे तो कितना आ जाएगा? 25। तो मेरे ख्याल से दूसरा भी आपका क्लियर हो गया।
अगला दोस्तों, अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुए हैं? तो आंसर दोस्तों 1961 होगा। इसको मैंने कैसे याद करने का तरीका बताया था दोस्तों, देखिए ध्यान से कि जो अर्जुन है, जो अर्जुन भगवान है वो क्या है, गॉड है। क्या है, गॉड है। तो बस यहाँ से गॉड को डिकोड कर दीजिए, जी का कोड सिक्स होता है और डी का कोड वन होता है, उन्नीस आगे लगा दीजिए तो उन्नीस सौ इकसठ। तो मेरे ख्याल से ये क्लियर हो गया। दूसरा अगर तरीका से अगर आप इसको याद करना चाहेंगे तो दूसरा तरीका क्या होगा दोस्तों, जो अर्जुन है, जो अर्जुन है वो आप देखते होंगे क्या कि गीता, गीता में इनका बहुत ज़्यादा चर्चा है। तो बस आपको याद रखना है गीता, जी का कोड सिक्स होगा, टी का कोड वन होगा, तो वन लगा दीजिए, आगे उन्नीस चिपका दीजिए, उन्नीस सौ इकसठ, तो उन्नीस सौ इकसठ ये भी क्लियर हो गया। तो ऐसे करते हुए हमें सबको इम्प्लीमेंट करेंगे जो ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं। तो हर एक चीज़, ये सारे चीज़ क्या होगा, आपको रिवीजन होता जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आगे देखिए चार नंबर में अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो दोस्तों अंतिम मुगल सम्राट कौन थे? बहादुर शाह टू। तो दस आपको याद रखना है क्या कि जो मुगल का अंतिम सम्राट कौन हो सकता है, जो बहादुर होगा, और बहादुर में भी क्या होगा, द्वितीय, मतलब दो, दो गुना ताकत वाला बहादुर होगा, उसी वही होगा अंतिम मुगल सम्राट। तो ऐसे करके हम लोग रिलेट करके याद कर सकते हैं। अगला गोदान, गोदान किसकी रचना है? तो आंसर हो जाएगा दोस्तों मुंशी प्रेमचंद। आपको याद कैसे रखना है, देखिए ध्यान से, यहाँ पे दिख रहा है आपको दान, जो दान है वो कौन देता है, मुंशी लोग देते हैं। आप देखते होंगे ना बहुत सारे मुंशी लोग का काम क्या रहता है कि किसी किसी को दान देते रहो। तो बस आपको याद रखना है मुंशी प्रेमचंद हो गया। स्वाइन फ्लू बीमारी किस विषाणु से होती है? एच वन एन वन। तो मेरे ख्याल से ये भी क्लियर हो गया होगा। सेवन नंबर, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? 25 जनवरी। इसको कैसे याद रखना है दोस्तों, देखिए ध्यान से, आपको मैंने पहले बता चुका हूँ ऑलरेडी इंपॉर्टेंट डेज में। यहाँ भी देख लीजिए कि जो मतदाता होता है ना वो कौन करते हैं, ओल्ड और न्यू, न्यू ओल्ड ऐसा करके बोल सकते हो कि जो न्यू है, न्यू है और ओल्ड है दोनों देते हैं। मतदान कौन देते हैं दोस्तों, न्यू ओल्ड दोनों देंगे। तो एन का कोड टू होता है, एल का कोड फाइव होता है और डी का कोड वन होता है। मैंने क्या बताया दोस्तों, जब तीन डिजिट आता है इंपॉर्टेंट डेज में तो आपको क्या करना है, यहाँ पे बीच में लाइन कर देना है। दो डिजिट जो रहेगा वो मंथ डे को रिप्रेजेंट करेगा और जो सिंगल डिजिट होगा वो मंथ को रिप्रेजेंट करेगा। और यहाँ पे डी आया है मतलब जनवरी है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। टी के लिए हम लोग किसको यूज करते हैं, ग्यारहवां मंथ को, मतलब नवंबर को। तो यहाँ से ये आपका क्लियर हो गया, ठीक है। ऐसे करते हुए आगे बढ़िए ध्यान से। आठ नंबर पे भारत सरकार के संवैधानिक मुखिया कौन होता है? राष्ट्रपति। वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत ही आसान है। अगला नौ नंबर पे मौलिक कर्तव्यों को किस संशोधन में जोड़ा गया है? ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको कैसे याद रखना है देखिए ध्यान से। देखिए मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य क्या होता है दोस्तों, देखिए ध्यान से। कहीं पे भी अगर घूम रहे हो तो अगर झंडा गिरा हुआ है, उस झंडा को आपने पैर लगा दिया तो वो अपमान होता है। आपका क्या हुआ है, आपका ड्यूटीज़ है कि उसको अच्छे से रिस्पेक्ट कीजिए, राष्ट्रगान का रिस्पेक्ट कीजिए। तो देखिए एक्चुअली होता क्या है ना, कि लोग अगर किसी चीज़ को डिसरिस्पेक्ट करते हैं और उनको पूछा जाता है कि ये आपका तो कर्तव्य है, इसको अच्छा करना, तब उन लोग क्या करते हैं, भागने लगते हैं। क्या करते हैं, रन। उन लोग क्या करते हैं, रन, मतलब भागने लगते हैं, बोलते हैं नहीं ना मेरा ऐसा काम नहीं, मैं नहीं करूँगा। अधिकार रहता है तो लोग अपने वहाँ पे पहुँच जाते हैं, लेकिन अगर उनको बोलो कि आपका कर्तव्य था, ये करना चाहिए, तो उन लोग क्या करते हैं, रन, मतलब भागने लगते हैं, बोलते हैं ना ना ये मेरा, मैं गलती नहीं किया हूँ, रन, भागने लगते हैं। तो आर का कोड कितना होगा दोस्तों, फोर होगा, एन का कोड टू होगा। तो बस आपका यहाँ से क्लियर हो गया कि फोर्टी मतलब बयालीसवां संशोधन में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया। अब बताओ कि बयालीसवां संशोधन किस ईयर में हुआ था? तो बस आपको ये याद रखना है कि उन्होंने भाग गया और भागते हुए क्या बोला कि यार मेरे से गलती हो गया, मैं केजी में ही पढ़ता हूँ, मैं केजी में ही पढ़ता हूँ, इसीलिए मुझे कर्तव्य के बारे में नहीं पता, इसीलिए मैं भाग रहा था। रन, रन से आपका ये बयालीसवां आ जाएगा। और वो क्या बोल रहा है भागने के बाद कि मैं केजी में पढ़ता हूँ, तो बस केजी को के को डिकोड कर दीजिए, के का कितना होता है, सेवन होता है, जे जी का सिक्स होता है, उन्नीस आगे लगा दीजिए क्योंकि संशोधन है तो उन्नीस में ही हुआ होगा, उन्नीस सौ छिहत्तर। तो बयालीसवां संशोधन कब हुआ था दोस्तों, उन्नीस सौ छिहत्तर में, जिसमें मौलिक कर्तव्यों को संशोधन में जोड़ा गया। नौ क्लियर हो गया। दस नंबर उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है दोस्तों, तो संसद सदस्य करता है, ये तो आसान है। विजय स्तंभ कहाँ स्थित है, तो आंसर इसका क्या होगा दोस्तों, चित्तौड़गढ़। कहाँ पे होगा, चित्तौड़गढ़। आपको याद रखना है, देखिए ध्यान से, यहाँ पे स्तंभ दिख रहा है, तो स्तंभ क्या है, लोग आजकल तोड़ देते हैं। क्या कर देते हैं, स्तंभ को लोग क्या करते हैं, तोड़ देते हैं और उसको गाड़ देते हैं। तोड़ के क्या करते हैं, गाड़ देते हैं। जैसे मान लो इतना बड़ा आपके पास एक स्तंभ है, इसको क्या किए, बीच में तोड़ दिए और फिर यहाँ ऐसा करके गाड़ दिए। तो बस आपको यही रखना है कि स्तंभ क्या किए, तोड़ के गाड़ दिए, तो डायरेक्टली क्या हो जाएगा, चित्तौड़गढ़। अगला, विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है, तो आंसर क्या होगा दोस्तों, ट्रांस साइबेरिया। और इसका जो डिस्टेंस है वो कितना है, नौ हज़ार चार सौ अड़तीस। कहाँ पे है, किस देश में है, रूस में या फिर रसिया में। बस आपको ये याद रखना है कि अगर सबसे लंबा रेल मार्ग बनाना है तो सबसे लंबा डिस्टेंस वाला डिस्टेंस चाहिए, और ये लंबा डिस्टेंस के लिए लंबा एरिया चाहिए, और लंबा एरिया के लिए लंबा कौन सा, मतलब एरिया वाइज में सबसे बड़ा कंट्री कौन सा है, रसिया ही है। तो रसिया में ही तो ये बनाया जा सकता है ना, ये तो कॉमन सेंस है, ये आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अगला तेरह नंबर में कौन सा है, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल क्या है, तो अमरकंटक हिल से है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये भी क्लियर हो गया तेरह नंबर पे। चौदह नंबर पे, भारत के किस राज्य में जिप्सम की उत्पादन सबसे अधिक होती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये बार बार पूछा जाता है। तो ये कौन सा स्टेट है दोस्तों, राजस्थान है। क्या है, राजस्थान, जहाँ पे जिप्सम सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में सबसे पहले कहाँ पर कंपनी खोला था? तो कहाँ खोला दोस्तों, सूरत में और गुजरात में। तो बस आपको याद रखना है क्या कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो क्या कर रही थी, अपना कंपनी स्टेब्लिश कर रही थी, लेकिन बोल रही थी क्या कि जहाँ पे सूरत बहुत अच्छा है वहीं पे मैं स्टेब्लिश करूँगा, क्योंकि मुझे रात गुजारना है, मुझे रात गुजारना है। तो बस रात गुजारना मतलब गुजरात और सूरत।
और कब हुआ था दोस्तों? 1608 में हुआ था। ये डेट भी याद रखना इंपॉर्टेंट है। 1608 में ये इनको क्या किया गया था? कंपनी को खोला गया था सूरत गुजरात में। अगला, पुस्तक आईने अकबरी किसने लिखी? तो अबुल फजल में लिखी, अबुल फजल लिखी। उड़न परी किसे पुकारा जाता है? पीटी उषा। पीटी उषा को दोस्तों उड़न परी के नाम से जाना जाता है। अब देखिए उड़न में ऊ है और उषा में ऊ है, तो दोनों क्लियर हो गया, उड़न से उषा। तो देखिए ये जो छोटा छोटा चीज़ है ना, आपका exam में यही चीज़ रिफ्लेक्ट करेगा। आपको अभी लग रहा होगा कि इतना माइनॉरिटी चीज़ कैसे देख रहे हो, देखो आप ऑप्शन में देखोगे ना तो बहुत सारा चीज़ दिया रहेगा, लेकिन आप एक बार पढ़े रहोगे तो ये ऊ ऊ से मिला लोगे ऑप्शन में, हाँ यहाँ भी उड़न और यहाँ भी उषा, तो फटाक से अगर एक बार पढ़े रहोगे तो आपका आंसर कभी गलती होगा ही नहीं होगा। ठीक है, आगे झीलों की नगरी कौन सा शहर कहलाता है? उदयपुर। आंसर क्या आएगा दोस्तों? उदयपुर। अगला, आर्य समाज की स्थापना कब की गई थी? आर्य समाज की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो 1875 होगा और ये मुंबई में की गई थी। आर्य समाज की स्थापना किनके द्वारा की गई थी दोस्तों? दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था और 1875 में किया गया था। इसको मैंने कैसे याद करने सिखाया था कि जो आर्य लोग थे, जो आर्य लोग थे वो क्या कर रहे थे? उन लोग व्हीकल, उन लोग व्हीकल से क्या कर रहे थे? व्हीकल से घूम रहे थे। क्या से घूम रहे थे? व्हीकल से। तो आपको स्पेलिंग पे नहीं जाना, बस व्हीकल याद रखना है। भी का कोड एट होगा, सी का कोड सेवन होगा और एल का कोड कितना होगा? फाइव होगा। एक आगे लगा दीजिए 1875। क्लियर है? व्हीकल आपको स्पेलिंग से मतलब ही नहीं है। व्हीकल में देखिए भी है, सी है और एल है। बी का कोड एट होगा, सी का कोड फाइव होगा, सी का कोड सेवन होगा, एल का कोड फाइव होगा। तो एट सेवन फाइव एक आगे लगा दीजिए तो एटीन हंड्रेड सेवेंटी फाइव, ये ऐसे करके हो जाएगा। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद। आपका यहाँ से क्लियर हो गया ये चीज़। किनके जन्मदिन पर शिक्षा दिवस मनाया जाता है? मौलाना अबुल कलाम आजाद। अगला बाईस नंबर दोस्तों, भाभा परमाणु अनुसंधान कहाँ स्थित है? ये भी पूछा जाता है। देखिए इसको रिलेट कैसे करेंगे। देखिए भाभा, यहाँ पे भाभा से देख रहे हो, भाभा से देखो एक जैसा वर्ड नहीं दिख रहा है, भाभा मुंबई, भाभा ठीक है बॉम्बे। आप देखिए ऐसे यूज कीजिए, भाभा बॉम्बे और भाभा ट्राम्बे। देखिए ये दोनों वर्ड एक ही जैसा लग रहा है, तो ट्राम्बे में और बॉम्बे में, बस यहीं से याद रखना है, बॉम्बे भाभा, बॉम्बे भाभा। तो आपको कभी गलत नहीं होगा। जब भी आएगा भर भाभा परमाणु अनुसंधान कहाँ स्थित है, तो आपका ऑप्शन में कहाँ रहेगा? साउथ का कुछ स्टेट दे देगा, त्रिवेंद्रम दे देगा, ऐसा करके कुछ दे देगा। तो अगर अभी आप पढ़े रहोगे कि भाभा से बॉम्बे दोनों एक जैसा वर्ड है, तो वहाँ पे आपको गलती होगा ही नहीं। जैसे बॉम्बे देखोगे, अच्छा हाँ भाभा बॉम्बे, यहाँ से ट्राम्बे, तो डायरेक्टली ऐसे क्लियर हो जाएगा। अगला दोस्तों, बरदोली आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था?
सरदार वल्लभ भाई पटेल। आपको कैसे याद रखना, देखिए बरदोली में ब है ना और वल्लभ में भी ब है, तो बस जहाँ पे बरदोली वहाँ पे वल्लभ जी रहेंगे। तो बरदोली का आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? वल्लभ जी ने किए थे, ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किए थे। चौबीस नंबर, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? तो गुरु गोविंद सिंह ने की थी। पच्चीस नंबर पे मुगल मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? तो बाबर ने की थी। दोस्तों मैं एक और यहाँ पे देखिए ध्यान से, आपको मैं यहाँ पे फिर से एक चीज़ को मैं रिवाइज कराता हूँ। देखिए राष्ट्रपति, देखो जब भी आपको ये पढ़ रहे हो ना, जब भी ये चीज़ आप पढ़ रहे हो तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपको GK को स्ट्रॉन्ग करना है तो आप क्या करोगे, जैसे राष्ट्रपति आ गया तो मैंने आप सबको क्या किया था, राष्ट्रपति के लिए एक स्पेशल वीडियो बनाया था। तो दोस्तों एक से दस तक, एक से दस तक मैं राष्ट्रपति का नाम ले रहा हूँ, आप फास्ट बोलते जाओ। देखो ये आप पिक्चर देखोगे ना, पिक्चर देखते के साथ आपको राष्ट्रपति का नाम आएगा। देखो मैंने क्या किया, आठ नौ और दस, मैंने दस तक काउंटिंग कर दिया, ठीक है। देखो एक पे राजेंद्र प्रसाद, ये कैंडल वाला बताया था, कैंडल जल रहा है राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। दो से डक, ये डक जैसा शेप है तो यहाँ पे पाली जी थे, डक पानी में जाता है तो पानी से पाली हो गया। तीन यहाँ पे क्या दिख रहा है दोस्तों, इसको ऐसे मिला देंगे तो हर्ट बन रहा है, और हर्ट तो जब हर्ट करते हैं तो लोग क्या बोलते हैं, जाकर मरो, तो जाकिर हुसैन हो जाएगा तीसरा नंबर पे। चौथा नंबर में क्या दोस्तों, लेग, ये किसका चेयर का लेग होता है, चार, चेयर का लेग कितना होता है दोस्तों, चार लेग होता है चेयर का। तो चेयर पे बैठने के साथ क्या हो जाते हैं लोग, गिर जाते हैं, तो बस गिरी, यहाँ से क्या होगा, चार नंबर पे गिरी। पाँच नंबर पे मैं वो क्या बताया था दोस्तों कि ये हुक जैसा नजर आता है, हुक जैसा, तो हुक को क्या करना है, फकरो, हुक को फकरो, तो पकरो से फखरुद्दीन, फखरुद्दीन, और ये 1975 इमरजेंसी के टाइम थे, तो यहाँ से पाँच नंबर हो गया। छः नंबर आपका किस तरह का इमेज दिख रहा है, देखिए ध्यान से, हॉकी स्टिक, और हॉकी स्टिक का क्या हो रहा था दोस्तों, नीलाम हो रहा था, तो नीलम रेड्डी हो जाएगा, ठीक है। सात नंबर आपको क्या दिख रहा है, स्ट्रीट लाइट, स्ट्रीट लाइट पढ़ के लोग क्या हो जाते हैं, ज्ञानी हो जाते हैं, तो सेवन नंबर पे ज्ञानी थे। एट नंबर देखिए चश्मा दिख रहा है, क्या दिख रहा है दोस्तों, एट नंबर पे चश्मा, और चश्मा कौन पहनते हैं दोस्तों, चश्मा कौन पहनते हैं, स्वामी जी चश्मा पहनते हैं। नाइन नंबर किस तरह दिख रहा है, उड़ता हुआ बैलून, और उड़ता हुआ बैलून में कौन जा रहे थे, शंकर जी। टेन नंबर में क्या, टेन, टेन, टेन नंबर में किस तरह दिख रहा है दोस्तों, टेन नंबर पे देखिए ध्यान से किस तरह दिख रहा है, टेन बैट, बैट और बॉल जैसा, तो बैट बॉल किसके साथ होगा बताओ ध्यान से, कोच के पास होगा। बैट बॉल किसके पास होगा, कोच के पास होगा। तो मेरे ख्याल से देखिए दस को प्रेसिडेंट ऐसे करके याद करा दिए। तो जो भी कोई वर्ड आता है ना, तो उस वर्ड से आप बनाया करो कि उससे रिलेटेड कौन-कौन सा GK पॉसिबल हो सकता है। मेरे ख्याल से वीडियो को आप एंजॉय किए होंगे। आप अपना कमेंट बॉक्स में राय दे सकते हो कि वीडियो क्या अच्छा लगा और इस वीडियो में किस तरह का और इम्प्रूवमेंट या फिर किसी तरह का चेंजेस अगर चाहते हो तो वीडियो को एक कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो मेरे ख्याल से इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिक के साथ फिर से हम हाजिर होंगे दोस्तों। तब तक के लिए बाय दोस्तों, जय हिंद।